सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सब? तो सबसे पहले गुड मॉर्निंग और सुबह सुबह के लिए आज मैं आपके लिए एक बहुत अल्टीमेट सा नाश्ता लाई हूँ, जो कि मैदे से नहीं बना, आटे से नहीं बना। तो चलिए देखते हैं किससे बना है, जो कि बहुत डिलीशियस है और आप इसे जब भी बनाएँगे आपके घर में सभी को और स्पेशली आपके बच्चों को तो बहुत पसंद आएँगे। तो देर ना करते हुए चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं।
तो चलिए देखते हैं इसकी स्टफिंग बनाने के लिए हमें किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के आलू ले लिए हैं, जिन्हें मैंने इस तरह से रफली मैश कर लिया है। शिमला मिर्च ले ली है छोटी या आधी, उस तरह से पतला और लंबा काट लेंगे। बारीक कटा हुआ हरा धनिया ले लेंगे, बारीक कटी हुई हरी मिर्च ले लेंगे। एक स्प्रिंग अनियन ले लिया है, अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप ये लीजिए, नहीं तो आप सिंपल प्याज भी ले सकते हैं, मीडियम साइज़ का बिल्कुल बारीक कटा हुआ। लाल मिर्च पाउडर ले लिया है हमने यहाँ पर, नमक ले लेंगे, आधा छोटा चम्मच हमने यहाँ पर जीरा ले लिया है। तो चलिए इसकी स्टफिंग की तैयारी करते हैं। सबसे पहले हमने पैन में बटर ऐड कर लिया। अगर बटर अवेलेबल है तो बटर ऐड कीजिए, नहीं अवेलेबल है तो आप रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद हम बटर को जीरा के साथ पकने देंगे। जैसे आप देखेंगे कि आपका जीरा पक जाएगा, उसके बाद हम गैस का फ्लेम करेंगे फास्ट, क्योंकि इन सब सब्जियाँ जो हमने अभी ले ली है हमें उन्हें क्रिस्पी करना है, तो उन्हें हम फास्ट फ्लेम पे करेंगे। तो जैसे ही जीरा पके उसके बाद गैस का फ्लेम फास्ट करके हम इसमें डालेंगे स्प्रिंग अनियन, उसके बाद शिमला मिर्च, उसके बाद आलू। तीन चीज़ हमने ली है। फिलिंग आप अपनी पसंद से कर लीजिए, जो भी चीज़ें आप पसंद करते हो आप वो ऐड कर सकते हैं इसमें, और इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे। दो मिनट तक हमें इसे फास्ट फ्लेम पर भुनना है ताकि सभी चीज़ों पर एक क्रिस्पी सी लेयर बन जाए। उसके बाद हमने इसमें हरी मिर्च भी ऐड कर ली, थोड़ा नमक ऐड कर लिया और लाल मिर्च पाउडर ऐड कर लिया। अच्छी तरह से भुनेंगे हम इसे। आलू जो है हमने रफली मैश किए, तो आप इस तरह से कढ़ाई में थोड़ा थोड़ा मैश करते रहिएगा, क्योंकि रफली मैश करने से उनकी क्रिस्पीनेस पूरी तरह से ख़त्म नहीं होती है, इसलिए हमने इसमें रफली ही डाले थे ताकि ऊपर से जल्दी सी लेयर बन जाए। अब लास्ट में दो मिनट के बाद गैस का फ्लेम स्लो करेंगे, थोड़ा सा पानी डालकर इसे पाँच मिनट कुक करेंगे और आप देखेंगे हमारी जो फिलिंग है वो बहुत अच्छी तरह से बनकर तैयार हो चुकी है। बस थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और इसे प्लेट आउट कर देंगे। हम इस फिलिंग को बाहर निकाल देंगे, थोड़ा ठंडा होने देंगे, रूम टेम्परेचर पे आने देंगे।
इसे बनने में पाँच से सात मिनट लगते हैं, उससे ज़्यादा नहीं। अब ऊपर की लेयर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पोहा ले लिया है। तो पोहे में डालेंगे हम आधा छोटा चम्मच नमक और पानी। हमें पानी में पोहों को अच्छी तरह से 10 मिनट तक छोड़ देना है, बिल्कुल कि जो पोहे हैं वो हमारा पानी बिल्कुल एब्सॉर्ब कर लें। उसके बाद इस तरह से प्रेस करके पोहों का पानी हम बाहर निकालेंगे। पर इस स्टेज पर पोहे हमारे बहुत अच्छे सॉफ्ट हो जाने चाहिए। अच्छी तरह से उन्हें 10 मिनट पूरी तरह से भीगने देंगे और नमक ज़रूर ऐड कीजिएगा ताकि इसमें मतलब नमक का टेस्ट आ सके, क्योंकि बाद में ऐड करने से इसके फ्लेवर में फ़र्क पड़ जाता है। अब हमने इनका सारा पानी ड्रेन कर लिया है। अब हमें पोहों को अच्छी तरह से मसलना है। पोहे वैसे भी मैंने 10 मिनट भिगोए थे तो अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं। इस तरह से हम उन्हें हाथों से पाँच मिनट तक मैश कर लेंगे और मसल लेंगे। मतलब जो पोहो की शेप है वो बिल्कुल ख़त्म हो जानी चाहिए, बिल्कुल आटे की तरह लगनी चाहिए, सॉफ्ट से बनकर तैयार हो जाना चाहिए। अगर आपको ये प्रोसीजर नहीं करना है तो आप इसे मिक्सी में पीस लीजिए दो मिनट के लिए, ये बिल्कुल आटे के फॉर्म में आ जाएँगे। बिल्कुल ऐसी शेप आ जाएगी कि इसके पोहों का आकार हमें बिल्कुल पता नहीं लगेगा, एक अलग तरह का ये आटा ही लगेगा हमें। आप चाहें तो इसे और क्रिस्पी करने के लिए इसमें काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं, बट मैंने वहाँ पर नहीं डाला है। अब लास्ट स्टेज हमारी सभी चीज़ें तैयार है और मैं इसे चीज़ी बना रही हूँ, तो मैंने प्रोसेस चीज़ को कुछ इस तरह से छोटे छोटे क्यूब्स में कट करके रख लिया है। अब हाथों में थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगाएँगे। देखिए शेपिंग आपके ऊपर है, आप जो भी शेप चाहें इसे दे सकते हैं और बड़ी आसानी से शेप दे देंगे, क्योंकि पोहा बिल्कुल एक आटे की तरह ही हो जाएगा बाद में। आप जो भी शेप चाहें दे देंगे, पर मैंने यहाँ पर इडली के फॉर्म वाली शेप दी है। स्टफ्ड पोहा इडली टाइप लगेगा ये, इसका लुक काफ़ी अच्छा लगता है, इसलिए मैंने ये शेप दी है, बाकी आपकी मर्ज़ी है। अब हमने इस तरह से नींबू के जितने जो छोटे छोटे राउंड बना लिए, काफ़ी सॉफ्ट है ये, बराबर साइज़ के होने चाहिए दोनों। उसके बाद हम क्या करेंगे आप देखिए, हाथों की हेल्प से मैं इसे प्रेस कर रही हूँ। बहुत आसानी से ये प्रेस हो जाएगा क्योंकि काफ़ी सॉफ्ट है। अब ऐसा ही प्रेस हम दूसरे मिक्सचर को भी करेंगे और परफेक्टली दोनों एक ही साइज़ के बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल छोटी सी रोटी के टाइप हो गया ये। अब इसे भी प्रॉपरली हम प्रेस कर लेते हैं अच्छी तरह से सारी ओर हाथों के दबाव से। आप चाहें तो उसको राउंड भी दे सकते हैं, इसी में थोड़ा सा मिक्सचर डाल दीजिए, फिर इसे राउंड कर दीजिए। चाहिए तो इस, इसकी फिंगर्स भी बना सकते हैं, थोड़ा पतला लंबा बेल कर फिर इसमें फिलिंग करके आप इसे पैक कर लीजिएगा। अब हमने यहाँ पर इडली की शेप दे रहे हैं, तो मैंने यहाँ पर चीज़ ले ली है फ्रेंड्स। चीज़ से इसका जो टेस्ट है बहुत अच्छा आता है, इसलिए हम एक चम्मच इसमें छोटा सा फिलिंग का डालेंगे और ऊपर से कुछ चीज़ क्यूब्स इसमें ऐड करेंगे। थोड़े से चीज़ क्यूब्स इसमें आ जाएँ ताकि जब ये फ्राई हो तो ये मेल्ट होने के बाद काफ़ी अच्छा चीज़ी चीज़ी सा लगे।
अब हमने इसमें चीज़ क्यूब्स ऐड कर लिए। उसके बाद बड़े आराम से हम इसे दूसरा पैक करेंगे और ध्यान दीजिएगा, इसे पैक करते वक्त बहुत अच्छी तरह से प्रेशर से पैक कीजिएगा। ये मिक्सचर ओपन नहीं होना चाहिए। अगर कढ़ाई में ये मिक्सचर ओपन हो गया तो हमारी सारी फिलिंग ख़राब हो जाएगी। तो एक बार पैक करने के बाद आप फिर से इसे एक बार और पैक कीजिएगा अच्छी तरह से दबाते हुए, ताकि इसके टूटने के चांसेस बिल्कुल ख़त्म हो जाएँ। ये देखिए, अब हमने बिल्कुल अच्छी तरह से इसे पैक कर लिया है, बहुत टाइटली मैंने प्रेस किया है। उसके बाद आप देख रहे हैं इसकी जो शेप है वो ठीक नहीं है, इसलिए हम इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे। देखिए, बस इस तरह से दोनों हाथों के दबाव से हम इसे टर्न करते जाएँगे तो ये बिल्कुल इडली के फॉर्म में आ जाएगा। और इसकी जो पोहे की लेयर है वो काफ़ी पतली सी बनती है, बहुत ज़्यादा मोटी तो बनती नहीं है, तो फ्राई बहुत जल्दी हो जाते हैं ये। अब आप देखिए इनकी शेप कितनी परफेक्ट है। बस पैक करते वक्त ध्यान दीजिएगा कि इस तरह पैक करें कि इसकी फिलिंग बिल्कुल बाहर ना आए। बाकी शेप आप जैसी चाहें वैसी शेप आप दे सकते हैं। और पोहे में नमक डालें, अगर चाहें तो उसमें आप काली मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, जीरा भी ऐड कर सकते हैं, थोड़ा और क्रिस्पी बनाने के लिए। अब इसी तरह से हम बाकी सारी बॉल्स भी बनाकर तैयार कर लेंगे। इवन आप चाहें तो इस, इस तरह से इन्हें बनाकर किसी एयर टाइट कंटेनर में रख दीजिए। फिर जब भी बच्चों का टिफ़िन बनाना हो आप उन्हें फ्राई करके दे दीजिए। तो इस तरह से थोड़ी आसानी हो जाती है। इसका स्टोरेज मिनिमम आप दो से तीन दिन तक कर सकते हैं एयर टाइट कंटेनर में। उसके बाद आपको जब भी नीड लगे आप इसे फ्राई करके खा लीजिए। अब हमने अपनी दूसरी इडली भी बना ली, पोहे वाली चीज़ी चीज़ी स्टफ्ड। अब देखिए ये भी शेप वाइज रेडी हो चुका है। मैं अभी आपको फ्राई करके दिखाऊंगी। सो मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल ले लिया है, हम शैलो फ्राई कर रहे हैं, आप चाहे तो डीप फ्राई कर लीजिए। जो पोहे हैं ना वो बहुत जल्दी अपना कलर चेंज नहीं करते। और यहाँ पे जो मैंने पोहों की फिलिंग बनाई है वो बहुत सिंपल ही बनाई है। तो अगर वो बहुत जल्दी, अगर वो अपना कलर बहुत ज़्यादा चेंज करेंगे तो बहुत ज़्यादा कड़क हो जाएंगे। सो हमें वो नहीं चाहिए, बस हल्का सा दो से तीन मिनट हम इसे क्रिस्पी करेंगे ऊपर से, और ज़्यादा कुछ भी नहीं करेंगे। हल्का सा क्रिस्पी, बहुत ज़्यादा भी नहीं, थोड़ा सॉफ्ट भी रहे, थोड़ा क्रिस्पी भी रहे। और ये बनकर तैयार हो चुके हैं।
तो देखा आप सभी ने हमारे स्टफ्ड पोहा स्टिक्स कितनी अच्छे से बनकर तैयार हो गई है। ये बहुत लुक वाइज भी बहुत अच्छी है, बाहर से क्रिस्पी है, अंदर से फिलिंग भी बहुत अच्छी है। आप इन्हें जब भी बनाएंगे आपको ये ज़रूर पसंद आएगी। तो देर ना करते हुए चैनल को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं जब भी लेटेस्ट वीडियो शेयर करूं आपको उसकी अपडेट सबसे पहले मिल सके। तो अब हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। बाय।